कि नबसकार दोस्तों मैं संजया जौधरी आज का वीडियो टॉबिक है कि बेस्ट एप्लेकेशन जो है वो कौन से अवैलेबल है मर्केट में या ओनलाइन अवैलेबल है जो फ्री आफ कॉस्ट है टैट्व के डिजाइनिंग के लिए और किस तरह के से उनका यूज क्या आज करता है जाए तर प्रोफेशनल आडिस्ट है वह जो है वह है प्रचेस करते हैं फोटोशोप कॉर्यल और जो हैं वह पर चेस करते हैं तकि हम कस्तम टैट्व को डिजाइन कर सके लेकिन बहुत सरे ऐसे अप्लिकेशन जो फ्री आफ कोस्ट अवैलेबल है क्या कि अगर आप क करें तो अच्छा है क्योंकि अक्सर लोग चापा मारते हैं तो दिक्कत होती है तो आप किस तरह के जो अप्लिकेशन है वो यूज कर सकते हैं और मैं आपको इस वीडियो में यह बताने जा रहा हूं फ्लस यह फ्री आफ कोस्ट अवैलेबल है और इन सब के लिंक में आपक अपको इसलेक्स चैनल के साथ बने रहे हैं और आपको वीडियो पसंद आए तो आगे शेयर जरू किजेगा ताकि किसीओ और के आपको कौन सा application सबसे best लगा तो चलिए शुरू करते हैं और वीडियो अच्छा लगे ज़रू सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को सबसे पहले मैं आपको एक app पता रहा हूं जो online भी है और आप इसको windows में यूज करें प्लस इसको आप मुवाइल में यूज करने के लिए आपको Pinterest.com जो है एक website है इस पर आपको signing करना पड़ेगा signing करने का यह फायदा होगा कि आपके account बन जाएगा उसमें आप जो भी सर्च करेंगे सर्च से लेटेड आपको पिक्चर सजेस्टिस हमेशा करता रहेगा और आपको एक फोल्टर बना लेगा जिसमें आपको हरमेशा हर वीक मेश हो है वह एक collection आपको भीजता रहेगा इसमें आप सर्च में करते हैं कुछ भी वेबसाइट के यह फायदा है कि इसमें जितने भी फेमेस टैटू आर्टिस्ट हैं और फोटोग्राफर्स हैं किसी भी तरह के आर्टिस्ट हैं वह अपने जो SD definition के जो है अपलोड करते हैं आपको कुछ भी चाहिए इस टैटू के डिजाइन चाहिए मैंने यह कुँक्क है मेरा प्रफाइल है तो इसमें जाधर मैं डॉइंग्स वगरा डूनटा हूं और टैटू के तो मुझे और रैफरेंस के लिए कुछ चाहिए होता तो इसमें सब के schd image से कि किसी बीतरी आप इस बहुत सारे आपकस क्लीक्शन बिलेंगे और आप बहुत अच्छा प्रमन है तो भी आपके इस बहुत है क्या है रापको जो भी थेश पसंदारा आपूमिंट करके से भीत सकते है और सेफ करके आपने मन चाहा इमेज लेस्कते है उसको एडिटिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं तो यह बहुत ही काम की लिंक है और पिंटर्स टॉट कम जो है बहुत ही अच्छा रेफरेंस अमेज के लिए माना गया है गूगल भी है लेकिन पिंटर्स पे जो है आपको इसमें सेम वही चीज मैंने अपने अकाउंट लॉगिन कर रखे कोई भी आपको इमेज चाहिए रेफरेंस के लिए आपको यहां से डाउनलोड कीजिए और इसको आप रेफरेंस के लिए यूज़ कर सकते हैं तो इस तरीके से बहुत सारे एडवांस पीचर सेम इसमें पी आप दिया है कि और यह एक इमेज आपने सर्च किया तो इसमेज से लेटर इसमें बहुत सारे और इमेज भी आपको सजेस्ट करेगा बहुत ही अच्छा अपली कर सेन मैं हुआ के खोद ही उस करता हूं इसजी के हैं अपने इसमें स्वारान के लिए उसका सकते हैं पर अगर बहुत ही अच्छा एप्लिकेस है और सबसे बड़ी बात है यहीं पर सब कुछ पैंसिल का साइज सोटा बड़ा करने के लिए सबसे बड़ी बात है कि इसमें हम हमारे पास बहुत बहुत ही अच्छा अप्लिकेस है मैं इसको यूज करता हून बहुत कम यूज करता हूँ लेकिन बहुत ही अच्छा अप्लिकेस नहीं है और सब बड़ी बात यह है कि इसमें हम हमारे ब Angebot सारी बर्षा मिल जातें हैं बहुत सारे उप्सांस मिल जाते हैं कलरस के ऊंश आ ocеро फेड इंग का उपशन है कलर का और सब्सक्राइं कर सकते जैए को सब्सक्राइबror कह सकते हैं इस अब ड़े कर सकते हैं जब में हैं X & Sketch यह application free of cost of value और सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो हम फोटोशो में एक फिल्टर होता है फोटो कॉपी का जिससे हम स्टैंसल डिजाइन करते हैं हमें कुछ भी समें स्टैंसल डिजाइन करना है तो मालने हम एक reference image चाहिए इसमें कुछ भी ले सकते हैं suppose माल लिया हमने यह image लिया तो यह इसमें बहुत सरे फिल्टर है लेंकि सबसे बड़ी काम का हमारे फिल्टर है वह है फोटो कॉपी आपने देखा हुआ कि मैंने वीडियो मनाया था इसमें फोटो शॉप का इमिस किया था फोटो शॉप में जो ह अचा यूज है बहुत एजी हुज है हमें ज्यादा कुछ मेहनत नहीं करनी सिर्फ उसको यहां से खीश के ड्राइग कर देना है और किसी भी image का आपको यह sketch बना के दिखा देगा outer बना के दिखा देगा line work बना के दिखा देगा किसी भी drawing को आप इसमें करिए और वह से फो अच्छा अच्छा एफेक्ट आ जाता है अगला एप्लिकेशन है sketchbook sketchbook जो एप्लिकेशन है वह PC और Android प्लस iOS तीनों में available है इसमें बहुत सारे advanced features है Photoshop की तरह इसमें आप किसी भी तरह का कोई भी drawing बना सकते हैं कोई stencil बनाना है stencil बनाने के लिए आपको इसके अंदर इसमें image का भी आप add कर सकते हैं इसमें editing कर सकते हैं अपने इसको छोटा बड़ा करके कैसे भी करके बहुत सारी इसमें editing कर सकते हैं आप सबसे बड़ी बात है कि Photoshop की तरह ही काम करता है काफियत तक इसमें editing करने के लिए इसमें इसमें layers हैं बहुत सारे बहुत सारे brush के tools हैं यहां से brush आप ले सकते हैं brush की property को set कम जादा कर सकते हैं pencil है brush है बहुत अच्छे quality के और बहुत ही अलगलग variety के pencil हैं इसमें बहुत सारे options है जैसे कि zoom का है editing का है आप image को छोटा बड़ा कर सकते हैं editing कर सकते हैं और इसमें कोई curve बनाना है माल ला लाइनिंग वर्क जीए तो इसमें सिर्फ लाइन ही करेगा किसी भी एंगल में आपको कर्व चाहिए कोई image में जैसे हमने कुछ बनाया तो इसको कॉप करना है इस तरह के बहुत साइस में एडवांस फीचर है इसके लिए कभी वीडियो बनाएंगे इसका पूरा फूल वर्जन का इस तरह के लिए बहुत ही अच्छा एप्लिकेशन है तो इस तरह के इसमें आपको फीचर मिल जाएंगे तो जब आप इसको यूज़ करेंगे तो बाद चल जाएगा इसके टूटोरियस है यूटूब पर अवैलबल है तूटोरियस आप देखेगा और बहुत ही अच्छा एप्लिकेशन है आपको पीचिव करके दिखाया सेम आपको इसको आप एंड्रोइड में यूज़ कर सकते हैं और सबसे बड़ी होता है कि आई पैड में भी बहुत अच्छा यूज़ होता है आज कल मैं इस पर एक नई ड्राइंग बना रहा हूं अभी देखेंगे कि ड्राइंग में कितनी अब इंपॉर्ट करके आप नहीं में स्टैंसिल पेभी काम कर सकते हैं और इसको फिर न्यूचेटा है इसमें ग् probably आहले जा कि अप और अव्य जाते हैं प्रकाट करकाण सबैसे आप दो ते क्राइंग में बना रहा हूं इस तारिका से ऐप कोई भी कष्टुम टी बहुत सारे मल्टी टाइब के टैक्चर ब्रस है इतने सारे ब्रस हैं कि आपको हड़त रहे कि इसमें टॉचिंग दे सकते हैं यह ओपैसिटी यहां से कम जादा कर सकते हैं कलर कम जादा लगते हैं और इसकी खासियत मैं बताता हूँ कि जैसे हमें इसमें कोई ब्रस चाहिए और हमें इसमें एडिटिंग करने के ज्यादा नहीं है हमें इसको थोड़ा ऌपर करते हैं आगे कहीं कि शेयर तो ब्रस के साइड है उसके ब्रस का जो इंक्टेंसी फ्लो है कम जादा हो जाता है मिल्हां अगर यहीं से कड़र को भी हम कम जादा कर सकते हैं तो बहुत सारे फीचर्स है इसमें अब जिस तरह से फीचर्स करेंगे सारे कलर पीकर और सारे अप्सेंस अवैलेबल है अब जूस करेंगे तो बहुत मज़ा आएगा और सबस्क्राइब बात है कि इसमें हम फोटोशॉप कि दरें लेयर्स पर काम कर सकते हैं ये देखें और मेरा एक्ट्रेश्ण में इस इमिच से डेकर अलग लेयर्स पर काम किया है और मैंने ये ड्राइंग कर रहा हूं अभी टाइम लगए अब किस तरी का से मैंने अच्छा रौइंग बना रखा इसमें अब मेरा इसी एप से बनाया वाँ तो इस तरीक ऐसे यह बहुत काम का अप है और इसमें आप कस्टम बजाइनिंग के लिए बहुत ही सांधर एप है क्या जोड़ते हैं इतना महेंगा साथ भी खरनेगा जब आपका काम इसी एप्लिकेशन सा सारा उसकता है बहुत ही अच्छी एडिटिंग हो सकती है बहुत जारा ऑप्षिन है इसमें इतने सारे फीचर्स है कि आप इस सारे फीचर्स यूज करें तो बहुत ही अच्छा क्या आएगा कैसा है उसका टैटू देखने में लगेगा तो उसके लिए बहुत ही अच्छा एप्लिकेशन है और एग्जैंपल मैंने यह टैटू किसी क्लाइंट को रैफेंस में दिखाने कि किस तरी का यह टैटू उसके बॉड़ी पर लगेगा और कैसा लुक देगा इस देखें इसने स्माइली को डिटेक्ट किया और सबसे बड़े ही अप्लिकेशन की हम इसको किसी भी तरके तो 3D व्यू में भूमा सकते हैं हाथ को और यह उसके साब से ही आपका जो टैटू है और दिखाएगा प्लस इसमें इसमें फोटो घीचने का ऑप्शन है हम यहां से फोटो की सकते हैं उसमेज की और यह उसकी इमेज को फोटो घीच के आपको दिखा देगा प्लस इसका हम जो है इसमेज को हम बड़ा भी छोटा करके हम अगर लगता कि कहीं से एंगल कुछ गलत होगा तो हम इसको यहां से चेंज भी कर सकते हैं और यहां से यहां से यहां स इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं और माल लिया हमें हमारे पास खुद की परसनल कुछ इमेज है हम चाहते हैं कि हमने जो कस्टम डिजाइनिंग किये हैं वह भी इसमें दिखाएं तो हम इसमें अमारा बनाया वा कोई भी टैटू आप माल लिजे यह टैटू है तो इसको हम ट् आपका बन जाएगा और आप इसको क्लाइंट को दिखा सकते हैं किस तरीके से हमारे टैटू है किस तरीके से लुक देगा उसे क्लाइंट भी खुश हो जाता है कि हमारी बॉड़ी भी कुछ ऐसा लग रहा है टैटू पसंद आएगा तो बनवाएंगे और मैंने आपको यह स्कैनिंग भी करने के बाद जो है अब यह देखने कि इस बार इस इमेज बन रही है वह बहुत छोटी बन रही है तो इस तरीके से जो है अगर स्माइली का साइज बढ़ा है तो आपको इमेज भी बढ़ा करके दिखाएगा और स्माइली का साइज छोटा है तो आपको उस है तुलिक है कैसे वी आप सको मूव करेंगे वह आपका इमेज है वह वैसा ही रहने वाला है जैसा उसमें है तो आप सपेशलिक जो इनल्ट जो डिखर वह वैसे भी दिखेगा तो इस तरह से आप प्रिवीय infection का किसी प्रिव्व LearnS